नमस्कार, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने चैनल D Property info में। और आज हम बात करेंगे Apartment Flat और Builder Floor के बारे में। इसमें क्या फ़र्क है, इस चीज़ को समझते हैं। नंबर एक, सबसे पहला फ़र्क तो हमें कॉस्टिंग को लेकर नज़र आता है। Apartment Flat महंगे लगते हैं, उसके मुकाबले Builder Floor रीज़नेबल दिखाई देते हैं। और अगर इनमें काम की बात की जाए तो Apartment Flat बेसिक दिखाई पड़ते हैं Builder फ्लोर्स के आगे। Builder फ्लोर्स काफ़ी लग्जरी और काफ़ी ब्राइटनेस दिखाई देती है इनमें, लेकिन वेंटिलेशन को लेकर, सनलाइट को लेकर Apartment के मुकाबले थोड़ी कमी महसूस होती है Builder फ्लोर्स में। और अगर रीसेल वैल्यू की बात की जाए तो Apartment Flat Builder Floor के मुकाबले आपको एक अच्छी वैल्यू दे सकता है। नंबर दो, सिक्योरिटी। सिक्योरिटी के मामले में अगर हम बात करें स्ट्रक्चर की, सीसीटीवी कैमरा की, सिक्योरिटी गार्ड्स की, इंटरकॉम फैसिलिटी की और एक गेटेड कम्युनिटी होने के कारण अधिक सेफ मानी जाती है। इससे जब भी आप कहीं बाहर जाते हैं तो आपको एक अच्छी फीलिंग आती है कि आपके पेरेंट्स, आपकी वाइफ, आपके बच्चे Society में सेफ़ हैं। वहीं Builder Floor में इन चीज़ों की कमी थोड़ी महसूस हो सकती है। नंबर तीन, मेंटेनेंस। मेंटेनेंस के लिए आपको Apartment Flat में क्लीनिंग के लिए स्टाफ होता है, पानी चलाने के लिए स्टाफ होता है, इलेक्ट्रीशियन और प्लम्बर भी आपको मिल जाते हैं। वहीं Builder Floor के लिए आपको थोड़ा सा इन सब चीज़ों के लिए परेशान होना पड़ सकता है। हालांकि ये बात अलग की है कि Apartment Flat में आपको इन सब चीज़ों के लिए मेंटेनेंस चार्ज भी देना पड़ेगा, जो कि हर महीने लगता है। नंबर चार, पार्किंग। पार्किंग एक बड़ी समस्या है आजकल। अगर दो गाड़ियां हों घर में तो और ज़्यादा चैलेंजिंग हो जाता है। वहीं Builder Floor में एक गाड़ी की पार्किंग मुश्किल से मिल पाती है, नहीं तो आपको गाड़ी गली में लगानी पड़ती है, जो कि थोड़ा सा अनसेफ भी फील होता है। और कई बार अगर आपको पार्किंग अंदर मिल भी जाती है तो कोई अगर आपकी गाड़ी के पीछे लगा गया है अपनी गाड़ी, तो पहले आपको उन्हें बोलना पड़ेगा, फिर वो गाड़ी हटाएंगे, फिर आप निकालेंगे और फिर वो अपनी गाड़ी लगाएंगे। तो ये सिचुएशन भी रोज़ रोज़ थोड़ा सा परेशान करने वाली है।
नंबर पाँच, एमेनिटीज़। जी हाँ, जहाँ एमेनिटीज़ की बात आती है वहाँ पर Apartment Flat में आपको lift, power backup, twenty four by seven water supply, park, community hall, jogging track, gym, swimming pool, library और भी बहुत सारी स्पोर्ट्स की एक्टिविटी आपको देखने को मिल जाती है। लेकिन Builder Floors में ये सारी चीज़ें नहीं मिल पाती हैं आपको। ये बात अलग की है कि आपको इन सब चीज़ों के लिए पे करना पड़ता है और हर महीने पे करना पड़ता है। तो अगर हम बात करें Builder Floor की और अगर हमें ये सारी एमिनिटीज़ नहीं चाहिए तो उसमें Builder Floor एक अच्छा विकल्प माना जा सकता है, क्योंकि Apartment Flat में, Society Flat में हमें कई बार उन चीज़ों के भी पैसे देने पड़ते हैं हर महीने जो कि हम यूज़ नहीं कर पाते, और कुछ वक्त के बाद हमें ये वेस्ट ऑफ मनी लगता है। इन दोनों में से किसी को कम नहीं आंका जा सकता, क्योंकि इन दोनों की अपनी अलग-अलग विशेषताएं हैं। इस विषय को लेकर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। कोई सवाल है तो पूछ सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं इसी तरह की वीडियोस पाने के लिए। धन्यवाद।